तो जय हिंद दोस्तों, CRPF Tradesman का एडमिट कार्ड कब तक आएगा? बहुत ज्यादा बच्चे परेशान हैं, ऑनलाइन आएगा कि ऑफलाइन आएगा? दोस्तों हमारे वेबसाइट पे कब तक आएगा? आप सबको पता है CRPF Tradesman का जो एडमिट कार्ड रिलीज करने का डेट था वो 20 से लेकर 25 तारीख तक था, लेकिन 20 तारीख का एडमिट कार्ड नहीं आया। तो अब CRPF Tradesman का एडमिट कार्ड कब तक आएगा? CRPF Tradesman ने कौन से पोस्टों की मैं बात करूँ तो बता दूं 9000 प्लस पोस्ट निकली हुई थी, आप सबको पता है ऑल ओवर इंडिया में दोस्तों बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया था, आपने भी इसके फॉर्म को अप्लाई किया होगा। और इसका एग्जाम भाई बहुत ही नजदीक है, मतलब 1 जुलाई से लेकर 13 जुलाई तक एग्जाम होने वाले हैं, 13 शिफ्टों में आपके एग्जाम होंगे। तो भैया उसके लिए आप तैयारी पूरा कंफर्म कर दो। इसका एडमिट कार्ड कब तक आया? कल भी एडमिट कार्ड नहीं है। एडमिट कार्ड नहीं आने का रीजन क्या है? तो देखिए एडमिट कार्ड नहीं आने का रीजन यही है, तकनीकी खराबी के चलते अभी तक एडमिट कार्ड आपका नहीं रिलीज किया गया, बट एडमिट कार्ड आपका रेडी होकर रखा हुआ है और कब तक रिलीज होगा तो उसके लिए बहुत ज्यादा बच्चे परेशान है, क्या हमारे मेल पे आएगा क्या? तो ऐसा कुछ नहीं है, मेल पे आपके एडमिट कार्ड नहीं आने वाले। मेल पे उन्हीं लोगों के एडमिट कार्ड आते हैं जो सारे बच्चों के एडमिट कार्ड नहीं रिलीज किए जाते। कुछ बंदों को शॉर्टलिस्ट होकर एडमिट कार्ड जिन पोस्टों में रिलीज किया जाता है ना, उन्हीं के उन्हीं बंदों के एडमिट कार्ड मेल पे आते हैं, नहीं तो आप सबके एडमिट कार्ड ऑनलाइन ही जारी होंगे। क्योंकि भाई CRPF Tradesman में क्या है ना, बहुत कम बच्चों को रिजेक्ट किया गया है, जो खबर मिल के आ रही है सामने, बहुत ज्यादा बच्चों को रिजेक्ट नहीं किया गया है, चाहे आपके फॉर्म में हो चाहे ये फोटो पे हो, उतना बच्चों को रिजेक्ट नहीं किया गया। मैक्सिमम बच्चों का फॉर्म एक्सेप्ट किया गया और मैक्सिमम बच्चों का एडमिट कार्ड आएगा और वो दोस्तों ऑनलाइन आने वाला है। एडमिट कार्ड दोस्तों कल ही आ जाता, बट तकनीकी कुछ खराबी के चलते या वेबसाइट में कुछ प्रॉब्लम के चलते अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया है। एडमिट कार्ड आने से आपको कैसे पता चलेगा? देखिए पैरामिलिट्री स्टाफ लिखा उसके नीचे और एक लिंक एक्टिव हो जाएगा आपके जो CRPF Tradesman का, और एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देखिए उसके लिए आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। एडमिट कार्ड कब तक आएगा? देखिए कल 20 तारीख था, कल नहीं आया। आज दोस्तों 21 तारीख है, मेरे को लगता है 3 दिन के अंदर आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे, 21, 22, 23। आज ऐसा नहीं बोलो कि 21 तारीख है तो आज ही कंफर्म आ जाएगा, नहीं, आज कल और परसों ये 3 दिन के अंदर आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, आपको परेशान होने की कोई भी जरूरत नहीं है। 21, 22, 23 ये 3 दिन के अंदर आपका एडमिट कार्ड कंफर्म आ जाएगा। आज ही आपके एडमिट कार्ड आ सकते हैं, आप उसके लिए कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। लेकिन 3 दिन के अंदर आप एक दिन पकड़ लो, क्योंकि आपको पता है ना, जब भी दोस्तों सेंट्रल या कोई भी अपना डिपार्टमेंट अपना एक डेट बताता है कि ये डेट को हम कंडक्ट कराएंगे, वो आगे पीछे हो ही जाता है जैसे तैसे करके। लेकिन बहुत ज्यादा बच्चे बोल रहे थे क्या पोस्टपोन हुआ क्या? तो देखिए पोस्टपोन होने का कोई चांस नहीं है, डिपार्टमेंट की तरफ से अभी ऐसा कोई जानकारी नहीं आया है। बस जानकारी यही आया है कि कुछ वेबसाइट में कलेश है, कुछ प्रॉब्लम है, उनका तकनीक खराबी है, जिसके चलते वो अभी तक एडमिट कार्ड रिलीज नहीं किए हैं, नहीं तो वो एडमिट कार्ड रिलीज कर देंगे। 3 दिन के अंदर मेरे ख्याल से आपका एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे, 21, 22, 23 के भीतर। आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। और आपका एग्जाम 1 जुलाई से लेके भैया 13 जुलाई तक चलने वाला है। मेल पे एडमिट कार्ड नहीं आएंगे, आपके ऑनलाइन ही आने वाले हैं। मेल पे मैसेज आ सकता है कि एडमिट कार्ड आप जाके डाउनलोड कर लो बोल के, लिंक आ सकता है, बट पूरा एडमिट कार्ड नहीं आ जाएगा जैसे ईओसी का आया था, तो उसके लिए परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। और देन दोस्तों अगर आपने एग्जाम की तैयारी नहीं की है तो भैया तैयारी में लग जाओ, और अब आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है। मेरे ख्याल से क्या करना चाहिए अभी, तो मैं बता दूं अभी सिर्फ रिविजन करना चाहिए, प्रैक्टिस सेट मारना चाहिए, सुबह शाम दोपहर हमें क्वेश्चन का पैटर्न पता करना चाहिए, उसका नॉलेज लेना चाहिए, क्योंकि जब तक हम लोग क्वेश्चन का नॉलेज नहीं लेंगे हम लोग अच्छा से एग्जाम नहीं क्लियर कर पाएंगे, क्योंकि एग्जाम में बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा हुआ। ले दे के अगर हमारे पास टाइम बचा हुआ है CRPF Tradesman के लिए तो कितना टाइम बचा हुआ है।
टाइम बस उतना ही बचा हुआ है जितना में दोस्तों आप रिवीजन कर सकते हो, मतलब आगे से आप पढ़े हो तो सिर्फ क्वेश्चन को रिवीजन कर सकते हो और माइंड पे याद कर सकते हो, बस टेक्निक पता कर सकते हो। अब दोस्तों सीखने का टाइम बिल्कुल भी नहीं बचा हुआ है, ठीक है ना, बिल्कुल भी सीखने का टाइम नहीं बचा हुआ, तो रिवीजन करो। और अभी मैं बताऊं जो टाइम है ना, आठ घंटे नौ नौ घंटे पढ़ने का टाइम है। अब लोग कुछ बोलेंगे यूपीएससी क्वालिफाई कर लेगा इतना पढ़ेगा तो, नहीं मेरे भाई, यूपीएससी क्वालिफाई नहीं करना है, बस एक नौकरी चाहिए CRPF Tradesman में और उसका सपना है, तो उसके लिए आठ नौ घंटा तक पढ़ना है तो पढ़ो, पूरा रिविजन करो। ऐसा ऐसा रिवीजन करो ना दस बारह दिन के अंदर कि पूरा किताब को चाट के जाओ, आराम से जाओ एग्जाम में जाओ तो बोला ये साला ऐसे क्वेश्चन का ऐसा पैटर्न रहता, हम तो इसको बना लेंगे। और देखिए दोस्त, वर्दी पानी है तो मेहनत तो करना पड़ेगा मेरी जान, ऐसे हार मान के दुखी बैठ के वर्दी नहीं मिलेगी। और अभी उसका टेंशन, एडमिट कार्ड का टेंशन लोगे तो फिर एग्जाम कौन निकालेगा? एग्जाम भी तो आप ही को निकालना है, सिलेक्शन किसको लेना है आपको, एग्जाम किसको निकालना है आपको, गरीबी गरीबी किसको दूर करनी है आपको। तो मेहनत भी आज आपको ही करना पड़ेगा। बहाने सबके पास होते हैं मेरे भाई, इस वजह से मैं फेल हो गया, मेरा काम था, मेरी गर्लफ्रेंड बीमार थी, मेरी माँ बीमार थी, मेरे घर में ये था वो था, खाने को नहीं था, हजार प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम सबके पास होता है पर रिजल्ट सबके पास नहीं होता है, ठीक है ना। तो रिजल्ट के लिए मेहनत करो, प्रॉब्लम तो आते जाती रहेगी, ठीक है ना। जब आप प्रॉब्लम में फोकस करोगे तो आपका गोल दिखना बंद हो जाएगा, जब गोल में फोकस करोगे तो अपना प्रॉब्लम दिखना बंद हो जाएगा। इसलिए फोकस ओनली फॉर गोल के ऊपर करो, मेहनत करो और डेफिनेटली आपके CRPF Tradesman में सिलेक्शन होगा। अभी आपका मेन चीज क्या है ना, मेन चीज रूटीन है, उसके ऊपर मेहनत करो। एडमिट कार्ड आज नहीं तो कल तो आ ही जाएंगे, आएगा नहीं तो जाएगा कहाँ, उसके परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। बहुत बोले पच्चीस तारीख तक एडमिट कार्ड आएगा, देखिए पच्चीस बहुत दिन हो गया, उससे पहले ही एडमिट कार्ड आ जाएगा, उसके लिए आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। मेन फोकस अभी आप अपने रूटीन के ऊपर करो, जितना मेहनत कर सको उतना करो, रगड़ दो अपने आप को। देखिए बहाने सबके पास होते हैं, बोला ना मैं इस वजह से लाइफ में फेल हो गया, मेरे को ये हो गया वो हो गया, बहाने नहीं। इमेजिन करो आप उस वर्दी में हो, ट्रेड्समैन हो गया चाहे आपके कांस्टेबल हो गया, सबका पेमेंट भी सेम है, वर्दी भी सेम है, राइफल भी आपको वही मिलेगी जो दोस्तों कांस्टेबल को मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपकी ड्यूटी नहीं लगेगी, आपकी भी ड्यूटी लगने वाली है। तो फिर ऐसे हार के क्यों बैठे हो सालों, मेहनत करो, हार नहीं मानने का कोशिश करो, जितना कोशिश करो, आखिरी दम तक कोशिश करो, इतना मेहनत करो, इतना मेहनत करो। कल लाइफ में अगर बाई चांस खुदा ना खास्ता मैं फेल भी हो जाता हूँ किसी पोस्ट में, तो हमें अफसोस नहीं हो अपने अंदर से कि और थोड़ा मेहनत करे तो आज हमारा यहाँ नौकरी हो जाता। इतना मेहनत करना है अपने लाइफ में, जान लगा देना है, ठीक है ना। वो जो थ्योरी है ना, जान लगा दे फिर जाने दो, तो जान लगा के मेहनत करनी है। आज नहीं तो कल सक्सेस तो मिलना ही है मेरे दोस्त, सक्सेस मिलेगा नहीं तो जाएगा कहाँ। बस तू मेहनत करने से पीछे मत हट, जान लगा के मेहनत कर, जय श्री राम बोल और पूरा रगड़ के रख दे, पूरा जान लगा दे, आखिरी दम तक मेहनत कर, पूरा आठ आठ नौ नौ घंटे पढ़ और CRPF Tradesman का एडमिट कार्ड तीन दिन के भीतर कभी भी आ जाएगा। तू परेशान मत हो मेरे भाई, ठीक है ना। तू बस फोकस अपनी रूटीन के ऊपर रख, जम के मेहनत कर, तेरा इस बार नौकरी होगा। CRPF Tradesman में किसी का बाप नहीं रोक सकता। जय हिंद, जय भारत, वो भारत माता की जय, वंदे मातरम।